नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज तारीख था 40-45 प्रकरण पर तारीख था लखनऊ खंडपीठ में। दोस्तों, आज जो तारीख था, आज जो सुनवाई हो रही थी, ज़्यादा देर बहस नहीं चला, चार से पाँच मिनट ही कुल बहस चला। जज साहब आए और उन्होंने कोई निर्णय नहीं दिया और उन्होंने अगली डेट डाल दी उनतीस को। उनतीस मई को अगली डेट है। आप जानते हो उनतीस मई को भी एक डेट था, या ये भी कटाव प्रकरण से से संबंधित डेट था, तो उसी उसी डेट में इस, यह, इस, ये जो अपील है इसको उसी में टैग कर दिया गया है। मतलब उनतीस तारीख को जो चीफ जस्टिस हैं वह उस पर फैसला देंगे और उनतीस मई को मुख्य न्यायाधीश के बेंच में पूरा दिन सुनवाई होगी। ये बात आप लोग को बता दें, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, पूरा दिन सुनवाई होगी। जैसे आज चार से पाँच ही मिनट बहस चला, वैसे उन्होंने आश्वासन दिया है कि वह पूरा दिन बहस करेंगे, पूरा दिन सुनवाई होगी और एक महत्वपूर्ण निर्णय पर पहुंचेगी कोर्ट उनतीस को, उनतीस मई को। तो देखते हैं उनतीस मई को क्या होता है। आज फ़िलहाल चार से पाँच मिनट ही बहस हुआ हो पाया, और बहस हुआ या नहीं हुआ, लेकिन चार से पाँच मिनट ही हुआ, ज़्यादा देर नहीं हुआ। और अगली डेट उनतीस मई को पड़ गई है और उसमें जो उनतीस मई को पहले से डेट थी उसी को इसमें टैग कर दिया गया है और पूरा दिन उनतीस मई को यह केस सुना जाएगा और कोर्ट किसी न किसी महत्वपूर्ण निर्णय पर पहुंचेगी। ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप लोग को देनी थी। और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल से जुड़ जाइएगा। हम आपको महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। और एक बात और बता दूँ, यह जो दिल्ली सरकार के अंतर्गत आने वाली है वैकेंसी कम से कम पंद्रह हज़ार, संभवतः यह दस, दस जून तक आ जाएगी। आज एक वेबसाइट पर दे रहा था, दस जून तक यह वैकेंसी आने वाली है और पंद्रह से बीस हज़ार के करीब पद हैं और पीजीटी के हैं, टीजीटी के हैं, पीआरटी के हैं। तो आप इसमें बेहद, बेहतरीन तरीके से मेहनत करिएगा, अच्छे पद हैं। और मैं बताया था कि जून के अंदर ही बिहार सरकार के अंतर्गत भी पच्चीस तीस हज़ार पद आने वाले हैं और दिल्ली सरकार में भी आने वाले हैं पंद्रह हज़ार करीब। और उत्तर प्रदेश में एडेड स्कूल में भी वैकेंसी आने वाली है चौदह पंद्रह हज़ार। तो आप लोग के पास अवसर की कमी नहीं है, अवसर बहुत ज़्यादा हैं, बस मेहनत करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।